इस दुनिया में ऐसे जीब मौझूद है जो कई किलोमेटर तक दूर मौझूद चीजों को भी देख सकता है और कुछ जीबों को इतने करीब से भी देख पाना नामुम्किन हो जाता है तो आज हम ऐसे ही कुछ विचित्र जीबों के बारे में बताएंगे जो जरूरत पढ़ कीट ज्यादतर हमें आम के पत्तों बर देखने को मिलता है जो साउथिस्ट एशिया और भारत स्री लंका जैसे कंट्रीज में देखने को मिलता है यह कैटरपिलर अपने जीवनकाल के दौरान अंडे से लाडवाल स्टेज में आने के बाद आखिर में क्रिसमेरी अवस्था में आता है और फिर एक तीतली बन जाती है इस पत्ती के अंदर छुपी हुई कंडिशन इसकी लाडवाल स्थिदी की है यह कैटरपिलर अगर नर्व होता है तो यह भूरे रंग के शेड में जनम लेता है वही दूसरी तरफ मादा कैटरपिलर की रंग डार्क ग्रीन कलर की होती है जिससे कि इसे देखते ही कोई बता सकता है कि यह मादा कैटरपिलर है या फिर पूरुष कैटरपिलर फैस्मीड जिसे आसान भासा में स्टिक इंसेक्ट भी कहा जाता है यह जीब को अगर आप पेरों पर उड़ते हुए देखते हो तो पहली दफा शायद यह आपक आसानी से चक्मा देने में कामियाब हो जाता है यह जीब दिनों के उजाले में बहुती कम हिलते डूलते हैं एक इंट्रेस्टिंग बात यह भी है कि इस जीब के केस में मादास्टिक इंसेक्ट नर्से ज्यादा लंबी होती है कुछी दिर पहले आप लोगों ने बैरन कैटरपिलर के बारे में सुना था जो किसी आम के पत्तियों में आसानी से चुप सकता है लेकिन यह फिलीडाय लीफ इंसेक्ट खुद ही एक पत्तों की तरह दिखाई देता है यह जीब पत्ते वाले सबजियों में ज्यादा पाया जाता है जिससे कि अपने आसपास के एंवार्मेंट में यह अपने आपको छुपा सके इसे देखने में किसी पत्तियों के तरह होने के चलते इसे वाकिंग लीफ भी कहा जाता है यह एशिया अफ्रीका और आस्ट्रेलिया में ज्यादातर देखने को मिलता है यह देखने मे इतना अनोखा है कि इसमें और किसी पत्तियों में फर्क पता करना बिलकुल नामुम्किन लगता है अगला जीब है डेडलीफ मैंटीस तो जैसे गिरगिट जरुरत पढ़ने पर अपना रंग बदल के अपने आपको छुपा सकता है ठीक उसी तरह ये जीब भी अपने आपको पेरों की पत्तियों में चुपा लेता है हरे पत्तों से सरावंडेड होने पर इसका कलर हरे रंका और जमीन पे जाने पर ब्राउन रंका हो जाता है जिससे ये अपने आपको शिकारियों से बचा लेता है और सबसे आखिर में लीव टेल्ड गेको जिसे मैदागसकर आइलेंड के ट्रोपिकल फॉरिस्ट में देखा जा सकता है और इस जीब की खासियत इसकी बनावट से है इसकी पूरी बोडी बिल से लेकर 30 cm के जितनी होती है जरा ध्यान से देखिए इस तजवीर को इसे देखकर कौन कहेगा कि यहां लीव टेल्ड को छुपा हुआ है धरती पर इस जीब की डिमांड इतना ज्यादा है कि इसे गैर कानूनी तोर पर पकर कर इंटरनेशनल मार्केट पर बहुत ही ज्याद को सबसे अनुखा लगा और आपको नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना और अगर अवी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को अन कर दीजिए क्यूंकि मैं ऐसी वीडियो हर हफ्ते लाता रहता हूँ तो मिलता हूँ अपसे अगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स फर वाचिंग